Hello friends, welcome to the Kanika's food recipe. तो दोस्तों आज हम karonde की बहुत ही टेस्टी सब्जी बनाकर तैयार करेंगे। एकदम खट्टी मीठी टेस्टी सी बहुत ही लाजवाब सब्जी बनेगी, सबको ये पसंद आएगी। ये karonde ki sabji बहुत ही टेस्टी लगती है। जब इसमें खट्टा मीठा स्वाद आता है तो खाने का बहुत ही इसे मन करता है। तो आज फ्रेंड्स इस सब्जी को एकदम कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही लाजवाब सब्जी बनाकर हम तैयार करेंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, एकदम कम मसालों में भी बहुत ही टेस्टी बनकर ये तैयार होगी। तो चलिए फिर बना लेते हैं। तो ये karonde ki sabji बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम karonde का इस्तेमाल किया है। इन करौंदों को मैंने अच्छे से धो लिया था और अच्छे से इसे पोंछ भी लिया था ताकि इसकी मिट्टी वगैरह हट जाए, कोई किरकिर वगैरह इसमें नहीं आए। और इसको दो भागों में अच्छे से डिवाइड कर लिया है। दो पार्ट में मैंने इसे काटा है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। आप चाहे तो इसके चार पार्ट भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने दो भागों में इसे काट लिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से कटे हैं और इसके बीज भी मैंने निकाल दिया है। बीज थोड़े पके हुए रहते हैं तो खाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, इसलिए मैंने इसके सारे बीज हटा दिए हैं। तो चलिए अब बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए कढ़ाई में दो तीन टेबल स्पून तेल गरम कर लेंगे। तो तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो उसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे। फिर इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई चम्मच राई, साथ ही इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच सौंफ। सौंफ से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ ही ऐड कर देंगे दोस्तों इसमें आधी छोटा चम्मच जीरा और इसमें थोड़े से दाने कलौंजी के भी ऐड कर देंगे। साथ ही अच्छे से फ्लेवर के लिए इसमें डाल देंगे मेथी के दाने, वो भी थोड़े से लेंगे और इसमें डाल देंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इन सब का इस सब्जी में। इसके बाद में हमने जो karonde काट के रखे थे सारे karonde इसके अंदर ऐड कर देंगे और अच्छे से इन्हें पका लेंगे। तो मैंने सारे karonde इसके अंदर डाल दिए हैं और अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। धीमी आंच पर ही आपको इसे पकाना है। दो से तीन मिनट तक इसे दोस्तों पका लेंगे ताकि ये थोड़े से ऑयल में फ्राई हो जाए तो इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आए, यानी कच्चा टेस्ट इसमें नहीं आए। अब स्वाद अनुसार इसमें ऐड कर देंगे नमक, साथ इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर। जितना तीखा आपको पसंद हो आप उस हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। अब अच्छे से इसे मिक्स कर देते हैं। तो दो तीन मिनट तक इसे और पका लेंगे ताकि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए और मसालों की कोटिंग इन karonde पर अच्छे से हो जाए दोस्तों। तो अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे चीनी। तो मैंने तीन चम्मच इसमें चीनी डाला है। मीठा आपके हिसाब से आप कर सकते हैं, कम ज़्यादा जितना मीठा आपको पसंद हो उतना आप इसमें डाल सकते हैं। तो अब इस चीनी को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे एक बार अच्छे से चला देंगे ताकि चीनी नीचे लगे ना। तो चलिए चीनी भी अच्छे से मिक्स हो गई है।
अब इसे ढक्कन लगाकर पका लेंगे। उससे पहले इसमें ऐड कर देंगे चौथाई कप पानी। पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि karonde अच्छे से पक जाए दोस्तों। तो अब इसे ढक्कन लगाकर पकाएंगे। तो दो मिनट तक मैंने ढक्कन लगा लिया है। अब इसे हटाएंगे और देखेंगे कि karonde पके या नहीं। एक बार चेक कर लेंगे। अगर आपको लगे कि karonde थोड़े बहुत कच्चे हैं तो आप इसे एक बार और पका सकते हैं दोस्तों। तो आप ढक्कन लगाकर फिर से पका लें। तो मैंने फिर से इस पर ढक्कन लगा लिया है और थोड़ी देर के लिए इसे और पका लेंगे ताकि karonde बहुत ही अच्छे से पक जाए। और इनमें से बीज हटा लिए हैं तो ये काफ़ी कम समय लेगा पकने में, तो कि बीज थोड़े हार्ड होते हैं तो पकने में ज़्यादा समय लगते हैं। और इसके सारे बीज ये हटाए हुए हैं तो काफ़ी कम समय लगेगा। तो देखिए karonde पक गए हैं और ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। इस सब्ज़ी का टेक्सचर आप देख सकते हैं, कितना प्यारा टेक्सचर आया है, कितना प्यारा कलर आया है। देख सकते हैं आप वीडियो में फ्रेंड्स, खट्टी मीठी एकदम चटपटी सब्जी बनकर तैयार हुई है, बहुत ही लाजवाब बनकर ये तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये मेरी रेसिपी? अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। फिर मिलेंगे ऐसे और वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए ओके बाय फ्रेंड्स।